Nutan, Hindi film जगत की मशहूर अभिनेत्री nutan, जिन्होंने 14 साल की उम्र में ही फिल्मों में काम करना शुरू कर दिया था, जो मिस इंडिया का खिताब जीतने वाली पहली एक्ट्रेस थी और जिनके नाम सबसे ज़्यादा फिल्मफेयर अवार्ड जीतने का रिकॉर्ड भी लंबे समय तक रहा। Vaijayantimala, इन्होंने हिंदी फिल्मों में लगभग दो दशकों तक राज करती रही। दक्षिण भारत से आकर राष्ट्रीय अभिनेत्री का दर्जा पाने वह पहली महिला है। Vaijayantimala एक प्रसिद्ध नृत्यांगना है। उसी ने हिंदी फिल्मों में शास्त्रीय नृत्य के लिए जगह बनाई। Vaijayantimala के थिरकते पाँवों ने उसे ट्विंकल टोस का खिताब दिलाया। 1950 से 1960 के दशक के उसे प्रथम श्रेणी की नायिका के नाम से जाना जाता है। Saira Bano एक भारतीय अभिनेत्री है, जिन्हें मुख्य रूप से Hindi cinema की महान अभिनेत्री के रूप में गिना जाता है। 60 के दशक में Saira Bano सबसे ज़्यादा महंगी तीसरी अभिनेत्री थी। महज 16 साल की उम्र में Saira Bano ने हिंदी फिल्मों में डेब्यू किया था। वह एक ट्रेंड डांसर भी है। Meena Kumari ट्रेजेडी क्वीन के नाम से मशहूर है। वह उन्नीस सौ उनतालीस से 1972 के बीच सक्रिय रही। Meena Kumari को व्यापक रूप से भारतीय सिनेमा की महानतम अभिनेत्रियों में से एक माना जाता है। अपने 33 साल के करियर में बाल अभिनेत्री से लेकर वयस्क अभिनेत्री तक उन्होंने 90 से अधिक फिल्मों में अभिनय किया। Madhubala के बारे में बात करें तो यह Hindi cinema की सबसे पुरानी और प्रसिद्ध अभिनेत्रियों में से एक थी। Madhubala ने भारतीय सिनेमा में 1942 से 1960 के बीच अच्छा काम किया। इस बीच इन्होंने एक से बढ़कर एक फिल्में की, जिसके बारे में लोग आज भी चर्चा करते हैं। अभिनय के साथ लोगों में इनकी सुंदरता को लेकर भी अच्छे विचार थे। Nargis 1935 में आई फिल्म तलाश हक में सिर्फ पाँच छः साल की उम्र में इनको नजर आई थी, लेकिन एक कंप्लीट अभिनेत्री के रूप में वह साल 1942 में आई फिल्म तमन्ना से फिल्मों में अपना आगाज़ किया और तीन दशकों तक Hindi cinema की महान अभिनेत्री के रूप में काम किया। मदर इंडिया उनकी सबसे बेहतरीन फिल्म थी, जिसके लिए उन्हें फिल्मफेयर और नेशनल अवार्ड से भी सम्मानित किया गया। Mala Sinha अपनी प्रतिभा और सुंदरता दोनों के लिए जानी जाती है। वे 1950 के दशक से आरंभ करके 1970 के दशक तक हिंदी फिल्मों की प्रमुख अभिनेत्री थी।
उन्नीस सौ सत्तावन में bollywood अभिनेता और निर्देशक गुरुदत्त ने अपनी फिल्म प्यासा में Mala Sinha को लिया। उन्होंने सौ से अधिक फिल्मों में काम किया, जिनमें प्रमुख है प्यासा, धूल का फूल, अनपढ़, दिल तेरा दीवाना, गुमराह बहुरानी, हिमालय की गोद में आदि। पचास से सत्तर के दशक की मशहूर अभिनेत्री Waheeda Rahman ने अपने करियर की शुरुआत 1955 में तेलुगु फिल्म से की थी। बाद में इन्होंने उन्नीस सौ छप्पन में Hindi cinema में देवानंद के साथ फिल्म सीआईडी में काम किया। यह इनके जीवन की पहली हिंदी फिल्म थी। यह एक ऐसी अभिनेत्री है जिनको bollywood के कई स्टार हीरो हीरोइन भी पसंद करती है। इन्होंने अपने जीवन काल में लगभग 90 से ज़्यादा फिल्मों में काम किया है। अभिनेत्री asha parekh 60 के दशक की एक मशहूर नायिकाओं में से एक है। asha parekh उन्नीस सौ उनसठ से 1973 तक Hindi cinema की टॉप अभिनेत्री रही। सत्रह बरस की उम्र में बतौर अभिनेत्री फिल्म दिल दे के देखो में शम्मी कपूर के साथ अभिनय किया। इस फिल्म को दर्शकों ने खूब पसंद किया। फिल्म हिट भी हो गई। यहीं से asha parekh का फिल्मी करियर शुरू हो गया, जो काफ़ी लंबे समय तक चला। तो आप लोगों को कैसा लगा यह वीडियो? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। हम लोग फिर मिलेंगे एक नया वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू।